नमस्कार दोस्तों, Aviral Times में आप सभी का स्वागत है। भारत में एयर पॉल्यूशन का क्या हाल है, ये बात किसी से छिपी नहीं है, लेकिन अब इसे लेकर एक चौंकाने वाला खुलासा सामने आया है। दरअसल आई लेसन की रिपोर्ट के मुताबिक भारत के 10 बड़े शहरों में होने वाली हर 100 में से सात मौतें जहरीली हवा के कारण होती है। भारत में फिलहाल दस हजार लोगों की जान बचाने के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाने की जरूरत है। बड़े पैमाने पर हुए रिसर्च के मुताबिक दिल्ली समेत और भी बड़े शहरों में एयर पॉल्यूशन के कारण फेफड़ों का बहुत बुरा हाल है। आने वाले समय में यह बेहद खतरनाक साबित हो सकता है। इस रिपोर्ट में 36 लाख रिपोर्ट का विस्तार पूर्वक अध्ययन किया गया, जिसमें पाया गया कि अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता, पुणे, मुंबई, शिमला और वाराणसी में पीएम दो दशमलव पाँच माइक्रोपार्टिकल के लेवल पर अध्ययन किया गया। यह पार्टिकल कैंसर का सबसे बड़ा जिम्मेदार माना जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2008 से 2019 के बीच कम से कम तैंतीस हजार लोगों की मौत पीएम दो दशमलव पाँच के कारण हुई। इन शहरों में मौतों का आंकड़ा सात से दो फीसदी है। साइंटिस्ट के मुताबिक इन रिपोर्ट शहरों में हुई लगभग 36 लाख मौतों का विश्लेषण किया गया। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक पीएम दो दशमलव पाँच पार्टिकल का घन मीटर 15 माइक्रोग्राम है। भारत में इसका लेवल 60 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर रखा गया है, जो डब्ल्यू एच ओ की सिफारिश के चार गुना है। सबसे ज्यादा दिल्ली में होने वाली मौत का आंकड़ा खतरनाक है। दिल्ली में सालाना लगभग बारह हजार यानी ग्यारह दशमलव पाँच फीसदी लोगों की जान एयर पॉल्यूशन के कारण जाती है। पिछले साल के आंकड़े के मुताबिक दिल्ली को दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों में से एक बताया गया। इस रिपोर्ट में यह भी खुलासा किया गया, जिस जगह पर एयर पॉल्यूशन का लेवल उतना खतरनाक नहीं है, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई में भी पीएम दो दशमलव पाँच के कारण मौतों की संख्या बहुत ज्यादा थी। प्रदूषण के कारण अहमदाबाद में दो हजार चार सौ पंचानवे, बेंगलुरु में दो हजार एक सौ दो, चेन्नई में दो हजार आठ सौ सत्तर, दिल्ली में ग्यारह हजार नौ सौ चौरानबे, हैदराबाद में एक हजार पाँच सौ सत्तानबे, कोलकाता में चार हजार छह सौ अठहत्तर, मुंबई में पाँच हजार इक्यानबे, पुणे में एक हजार तीन सौ सड़सठ, शिमला में उनसठ और वाराणसी में 831 लोगों की जान गई है। धन्यवाद।